हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके मोबाइल में फिट प्रो एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि वर्क नहीं कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप फिट प्रो एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करते हो यहाँ पर, तो वो वापस बैक आ जाता है, वो ओपन ही नहीं होता। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों होता क्या है कि अगर आपके मोबाइल में कम रैम वाला मोबाइल है, आपके two G B, four G B, three G B, और उसमें आपने काफ़ी सारे गेम्स और एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया हुआ है, तो सबसे पहले आप जिस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करते उस एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल करना है। दूसरा दूसरा कारण हो सकता है कि आपके जो भी एप्लीकेशन है, ज़्यादातर एप्लीकेशन ऑनलाइन होते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक, और जो भी आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं वो ऑनलाइन नेट से चलते हैं, उसके कारण भी आपको दिक्कत आ सकती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल का जो सेटिंग है उसको जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है SIM card and mobile data पर। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूसेज डिटेल, तो उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे जाना है और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन, नेटवर्क परमिशन का, तो यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपके यहाँ पर ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है जो भी है उसको आपका इसका जो भी आपको उसका नेट नहीं यूज़ करते जो एप्लीकेशन को, उसका नेट आपको यहाँ पर डिसेबल कर देना है। जितनी भी एप्लीकेशन है आप नहीं यूज़ करते उसका जो नेटवर्क है उसको आपको यहाँ पर डिसेबल कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके मोबाइल में एक एप्लीकेशन होएगा, फ्री इंस्टॉल होएगा, जो पहले से मोबाइल में होता है, सबके फ़ोन में फ़ोन मैनेजर या क्लीन मास्टर करके होता है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है उसका भी सोल्यूशन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस एप्लीकेशन को ओपन करिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर अप स्टोरेज, तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जि, जितनी भी मेमोरी जो अननोन मेमोरी होगी वो यहाँ पर आपकी खाली हो जाएगी, आपका फ़ोन एकदम स्मूथ चलने लगेगा। तो ये दिक्कत से अगर आपके मोबाइल में एप्लीकेशन नहीं है तो आपको जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है clear clutch sorry clear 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 master application को आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आप एप्लीकेशन को देख सकते हैं, फ़ोन क्लियर मास्टर, तो इसको आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना है।
इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इसको स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर कोई भी ऐड आएगा तो यहाँ पर आपको उस ऐड को कट करना है। उसके बाद सारी परमिशन को यहाँ पर अलाउ करना है। उसके बाद ये आपके मोबाइल में जो भी अननोन फाइल होएगी, जो भी आपके मोबाइल में काम की नहीं, उसको स्कैन करेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा कितनी एमबी आपको यहाँ पर खाली हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपने देख सकते हैं इसने काफ़ी सारी three G B M B है उसको आपको इसने डिटेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर आपको क्लीन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी जो भी मेमोरी वो क्लीन हो जाएगी। क्लीन हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी काफ़ी सारी मेमोरी यहाँ पर खाली हो चुकी है। अब हमारा फ़ोन भी स्मूथ चलने लगेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपने फ्री प्रो को पहले से डाउनलोड किया है तो उसको आपको लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर देना है। अपडेट हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो पावर बटन है उसको आपको दबाना है। पावर बटन दबाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीस्टार्ट, तो आपको रीस्टार्ट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या होएगा, आपको फिटप्रो को ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके मोबाइल में ये वाला प्रॉब्लम था वो चला जाएगा। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन हंड्रेड परसेंट वर्क करने लगेगा। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको वही बताया है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।